विवा होया पाटी हर प्रकार के स्वण आभूशनों की करे खरीदारी मिलेगा सुख सम्रिधी और आनंद रूप अलंकार ज्वेलर्स के सम् सौ प्रतिशत हॉल्मा गोल्ड ज्वेलरी का एक माद्र संस्थान रूप अलंकार ज्वेलर्स मेन रोट गड़वा खरौंधी से योगेंदर परजाबती की रिपोर्ट खरौंधी परखन के अम्रोरा गाव निवासी धर्मेंदर कुमार दिवेदी के द्वारा ज्वेलर्स ज्यार्खन राज ग्रामिन बैंग के साखा बुका में बैंग के समझावता के अनुसार टेम्पू का रिन के बकाया रासी भरने के बावजूद इन पर अनमंडल करयाले से पूरा पैसा भरने का नोटिस आया है जिससे धर्मेंदर कुमार दिवेदी काफी परेसान है इस समद में धर्मेंदर कुमार दिवेदी ने बताया कि जर्खन राज ग्रामिन बैंक बुका से टेम्पू पर रिन लिया था जिसका बकाया रासी एक लाख एक्तिस हजार था इस पर बैंक के द्वारा बार बार रासी वसुलने का नोटिस भेजा गया इसके बाद एक नोटिस और आया जिसमें बकाया रासी पर समझावता कर बचा हुआ रासी का भुकतान करने का परस्ताव मिला जिसके तहट धर्मेंदर कुमार दिवेदी ने बैंक के अनुसार जनवरी 2020 में बैंक मैनेजर रंजित कुमार के सामने उक्तरासी का समझावता के अधार पर 66,000 रुपे देंदारी का समझावता किया गया जिसमें रिंधारी धर्मेंदर कुमार दिवेदी ने समझाता के अनुसार 66,000 रुपया 10 फरवरी 2020 को ही रिन चुकता कर दिया परांतु इसके बाद भी जर्खन राज ग्रामिन बैंक भुका के मैनेजर के द्वारा रिनी को नो ड्यूज नहीं दिया गया और ना ही खाता बंद किया गया इसके बाद में बैंक के द्वारा बार बार नोटिस किया गया इसके अलावा इनका अकाउंट NPA में भेजते हुए अनुमंडल कर्याले से नोटिस निकाला गया है कि दो नोवंबर 2020 तक बकाया चुकता नहीं किया गया तो उन पर करवाई होगी इन नोटिस के बाद धर्मेंदर कुमार दिवेदी काफी हतास है इस नोटिस के बाद उनका बुका बैंक के समझाता से विश्वास उड़ता जा रहा है उनका कहना है कि बैंक के द्वारा जो समझाता किया गया था उनके समझाता के अनुसार हमने सभी पैसा अब उनके बैंक खाते में चुकता कर दिया है परन्तु उसके बावजूद भी हमारे जैसे बेरुजगार लोगों को परिशान किया जा रहा है उनके द्वारा जो समझाता किया गया था और जो पैसा लिया गया था उसका सारा कागजात हमारे पास उपलब्ध है प्रांतु बैंक के द्वारा इस तरह से परिसान करने से हमें बहुत ही हतासा हुई है